देखिए इंडिया का नाम बदलने में करीब 14,000 करोड का खर्च आएगा बहुत से expert property lawyer के according लेकिन बहुत से लोग ये सोच रहे हैं कि आखिर एक देश का नाम बदलने में इतना पैसा क्यों खर्च होगा क्योंकि ये तो बहुत simple है पर ऐसा है नहीं देखिए जब भी देश का नाम बदलता है तो state और district के साथ सभी government bodies में भी नाम को बदला जाता है जैसे stamp, stamp paper, documentation, currency, army uniform, maps update, private business documentation, सभी books में changes करनी होगी और नए नाम को internationally popular करने के लिए meeting, function, cultural program बार बार करना होगा यानि कि हर वो जगा जहां नाम बदला जाएगा, चाहे वो promotion हो, holdings लगाने हो, चाहे वो कुछ भी हो, हर एक चीज में पैसे खर्च होंगे ही होंगे तो क्या अब भी आपको लगता है कि देश का नाम बदलने में कोई पैसे नहीं लगेंगे? नीचे comment करके बताईए